हेलो दोस्तों S P A classes one में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। आप देख रहे हैं अपने चैनल को। चैनल को देखने के लिए आपका धन्यवाद है। ये जो हमने आज गणित का प्रश्न उठाया है, वह गणित के ज़ीरो से हीरो तक पढ़ने वाले लड़कों को सभी को ज्ञात होना चाहिए। सभी के बारे में जानकारी दी जा रही है, चाहे कोई बहुत तेज हो, चाहे कोई ना तेज हो, सबको यह जरूरी है कि इन संख्याओं को जाने और ऐसे प्रश्न अक्सर परीक्षाओं में दे दिए जाते हैं। देखिए, यह नंबर सिस्टम यानी संख्या पद्धति से शुरुआत कर रहे हैं। नंबर सिस्टम के बारे में हम बता रहे हैं कि नंबर सिस्टम है क्या, संख्या पद्धति किसे कहते हैं, संख्या पद्धति के बारे में जानकारी ले लीजिए। संख्याओं के एक सिस्टम, जो संख्याओं का एक पद्धति होती है, जो संख्याओं की एक श्रृंखला होती है, उसी को सिस्टमेटिक ढंग से रखने को संख्या पद्धति कहते हैं। संख्या पद्धति में अब प्रश्न उठता है कि क्या-क्या है, क्या-क्या नहीं है। तो संख्या पद्धति में हमें क्या पढ़ना है। संख्या पद्धति में हमें पढ़ने के लिए, संख्या पद्धति में हमें पढ़ने के लिए देखिए संख्या पद्धति नंबर सिस्टम है। इसमें नंबर एक प्राकृतिक संख्या को पढ़ेंगे जो नेचुरल नंबर है। नंबर दो पूर्ण संख्या को पढ़ेंगे, होल नंबर है। पूर्णांक संख्या को पढ़ेंगे, इंटीजर नंबर है। सम संख्या को पढ़ेंगे, इवन नंबर है। विषम संख्या को पढ़ेंगे, ओड नंबर है। अभाज्य संख्या को पढ़ेंगे, प्राइम नंबर है। भाज्य संख्या को पढ़ेंगे, कंपोजिट नंबर है। परिमेय संख्या को पढ़ेंगे, रेशनल नंबर है। अपरिमेय संख्या को पढ़ेंगे, इरेशनल नंबर है। संख्या पद्धति में हम इनके बारे में आपको बताएंगे और ये संख्याएं हैं क्या, इनके बारे में जानकारी रखिए। देखिए हम शुरू करते हैं। देखिए यहाँ हमने लिखा है प्राकृतिक संख्याएं, नेचुरल नंबर। यह नेचुरल नंबर किसे कहते हैं, प्राकृतिक संख्याएं क्या हैं, कितनी हैं। देखिए हमने यहाँ परिभाषा भी लिखा है, गिनती की सभी संख्याएं प्राकृतिक संख्याएं होती हैं। किसी संख्या में एक जोड़ने पर अगली संख्या प्राप्त हो तो प्राकृतिक संख्या कहलाती है। जैसे दस है, दस में एक जोड़ देंगे, दस है, दस में अगर एक जोड़ देंगे ग्यारह प्राप्त हो गया तो दस प्राकृतिक संख्या है। अब देखिए कोई भी संख्या है उसमें अगर संख्या में एक जोड़ देंगे अगली संख्या मिल जा रही है तो वह प्राकृतिक संख्या है। देखिए प्राकृतिक संख्याओं की संख्या कितनी है, प्राकृतिक संख्याओं की संख्या अनंत है।
जैसे एक से लेकर शुरू करते हैं, अनंत तक लेके चले जाते हैं। कितना है? एक से लेकर शुरू करते हैं, अनंत तक लेके चले जाते हैं। ये एक से लेकर जितनी गिनतियाँ हैं अनंत तक, सब प्राकृतिक संख्याएँ हैं। तो उम्मीद है कि प्राकृतिक संख्याओं के बारे में आपको जानकारी हो गई होगी कि किसी भी संख्या में यदि एक जोड़ा जाए, अगली संख्या प्राप्त हो जाए तो प्राकृतिक संख्या होती है। अगर अगली संख्या एक जोड़ने पर नहीं प्राप्त हो रही है तो वह प्राकृतिक संख्या नहीं है। देखिए अब हम दूसरा क्या पढ़ रहे हैं। प्राकृतिक संख्याओं के बारे में हमें जानकारी हो गई, सभी गिनतियाँ प्राकृतिक संख्याएँ हैं। अब हम पढ़ेंगे पूर्ण संख्याएँ, जिन्हें होल नंबर कहते हैं। पूर्ण संख्याएँ कितनी हैं? पूर्ण संख्याओं की संख्या दस है। जैसे ज़ीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये पूर्ण संख्याएँ हैं। पूर्ण संख्याओं की संख्या कितनी है? दस है। ज़ीरो, एक से नौ तक संख्याएँ दस हैं, जिन्हें पूर्ण संख्या कहते हैं या होल नंबर कहते हैं इन्हें। तो ये प्राकृतिक संख्याओं से थोड़ा सा हटकर है कि इसमें ज़ीरो भी सम्मिलित है, प्राकृतिक संख्या में ज़ीरो नहीं सम्मिलित था। पूर्ण संख्याओं की संख्या दस है। ज़ीरो से लेकर नौ तक सब संख्याएँ दस हैं। पूर्ण संख्याओं की संख्या दस है। अगला देखिए, अगला देखिए यहाँ लिखा पूर्णांक संख्याएँ, इंटीजर नंबर। इंटीजर नंबर किसे कहते हैं? सभी संख्याएँ पूर्णांक होती हैं। अब देखिए कितनी, जितनी सभी गिनतियाँ हैं, सभी संख्याएँ हैं, जो भी प्राकृतिक संख्याएँ हैं सब पूर्णांक हैं। लेकिन पूर्णांक में तीन तरीके के पूर्णांक होते हैं। नंबर एक धनात्मक पूर्णांक होता है, नंबर दो ऋणात्मक पूर्णांक होता है, नंबर तीन उदासीन पूर्णांक होता है। धनात्मक पूर्णांक में कोई भी संख्या लिखें, उसके सामने अगर कोई चिन्ह नहीं लगा है तो वह संख्या प्लस मानी जाती है, जबकि प्लस लिखा नहीं जाता है। जैसे अगर हम चौवन लिखे हैं तो प्लस चौवन नहीं लिखेंगे, मात्र चौवन लिखेंगे। इसके सामने प्लस माना जाता है और छिपा भी रहता है। तो इस तरीके से यह धन पूर्णांक हुआ और ऋण पूर्णांक नंबर दो पर है। ऋण पूर्णांक किसे कहते हैं? अब इसी संख्या के आगे अगर हम ऋण चौवन लिख दें तो यह ऋण पूर्णांक है और यह ऋण पूर्णांक चिन्ह लगाने पर हुआ है। अगर चिन्ह ना लगाएँ तो यह धन पूर्णांक में गिना जाएगा। तो किसी संख्या के आगे अगर ऋण चिन्ह लगा हुआ है तो वह ऋण पूर्णांक है। और उदासीन पूर्णांक ज़ीरो है। ज़ीरो क्या है? उदासीन, ना तो धनात्मक है ना तो ऋणात्मक है। उदासीन पूर्णांक क्या है? ज़ीरो है।
अब अगला संख्या क्या है, अगला हमें क्या पढ़ना है? देखिए अगला हमें पढ़ना सम संख्या। सम संख्या किसे कहते हैं? सम संख्या इवन नंबर को कहते हैं। वे संख्याएँ जिनका इकाई अंक, जिनका इकाई अंक जीरो हो, दो हो, चार हो, छः हो, आठ हो, वे संख्याएँ सम कहलाती हैं। दाहिने वाला अंक इकाई अंक होता है। जैसे अगर हम लिख दें पाँच हजार पाँच सौ छिहत्तर, तो पाँच सौ छिहत्तर इसमें इकाई अंक यही दाहिने है, यही यूनिट नंबर है, यही इकाई अंक है। तो इस इकाई अंक को क्या यूनिट नंबर भी कहते हैं। इतनी बड़ी संख्या में इकाई अंक। अब देखिए यहाँ जो ए अंक लिखा हुआ है तो परिभाषा के अनुसार जीरो दो चार छः आठ, तो यहाँ पे छः है, तो यह संख्या कैसी है? यह सम संख्या है। अगर जीरो दो चार छः आठ ना हो तो वह संख्या विषम होती है। तो सम संख्या की परिभाषा ज्ञात हो गई है। सम संख्या के में लास्ट में जीरो दो चार छः आठ हो तो संख्या सम कहलाती है। देखिए अगला क्या है, देखिए अगला यहाँ है विषम संख्याएं, इंग्लिश में ओड नंबर बोलते हैं। वे संख्याएँ जिनका इकाई अंक एक तीन पाँच सात नौ हो वे विषम संख्याएँ कहलाती हैं। यहाँ एग्जाम्पल के तौर पर दिया हुआ है चार सौ इक्यासी, इनका यूनिट नंबर एक है, यह विषम संख्या है। दो सौ पैंतीस, इनका इकाई अंक पाँच है, यह विषम संख्या है। तीन सौ उनतालीस, इनका इकाई अंक नौ है, यह विषम संख्या है। चार सौ सैंतीस, इनका इकाई अंक सात है, यह विषम संख्या है। तो दोस्तों सम और विषम के बारे में आपको जानकारी ज्ञात हो गई होगी। देखिए अगला हम पढ़ते हैं भाज्य संख्याएं, इनको इंग्लिश में कंपोजिट नंबर कहते हैं। वे संख्याएँ जिनके भाजकों की संख्या तीन या तीन से अधिक हो उन्हें भाज्य संख्याएँ कहते हैं। जैसे नौ है, नौ एक से कटेगा, तीन से कटेगा, नौ से कटेगा, तो इनके भाजकों की संख्या तीन हो गई, तो नौ क्या है? भाज्य संख्या है। तीन सौ इक्कीस यह भी भाज्य संख्या है। चार हजार है, यह भी भाज्य संख्या है। तो भाज्य संख्याओं के बारे में ज्ञात हो गया कि जिनके भाजकों की संख्या तीन या तीन से अधिक हो उन्हें भाज्य संख्या कहते हैं। हर गिनती एक से कट जाती है तो एक उसका भाज्य नंबर हो गया और वह गिनती दो और अंकों से कटे, एक स्वयं से कट जाए और एक किसी और से कट जाए तो वह सबसे वह भाज्य संख्या होती है।
देखिए, अब यहाँ पर सबसे छोटी विषम संख्या अगर गिना जाए तो सबसे छोटी विषम संख्या दो होती है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो है, विषम नहीं अभाज्य है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो है। अब देखिए, भाज्य के बारे में हमें जानकारी हो गई। अभाज्य के जान बारे में जानकारी प्राप्त करना है तो भाज्य संख्याएँ वे संख्याएँ हैं जिनके भाजकों की संख्या तीन या तीन से अधिक हो। अगला देखिए, देखिए भाज्य संख्याएँ हम जान चुके हैं। अब हम अभाज्य संख्या, जिन्हें इंग्लिश में प्राइम नंबर कहते हैं, अभाज्य संख्याएँ क्या हैं? वे संख्याएँ अपने और एक के अलावा किसी से न कटें, वे अभाज्य संख्याएँ कहलाती हैं। जैसे दो, तीन, पाँच, ग्यारह, सत्रह, सैंतीस, ये क्या हैं? अभाज्य संख्याएँ हैं। लेकिन विषम संख्या नौ है, नौ कट जाता है, इसलिए वो अभाज्य नहीं भाज्य संख्या में आता है। अब यहाँ है सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो है। कौन है? सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो है। और सबसे छोटी विषम संख्या तीन है, सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या तीन है। तो इस तरीके से हमें भाज्य और अभाज्य के बारे में जानकारी प्राप्त हो गई कि जो संख्याएँ एक और तीन के एक और अपने के अलावा किसी से न कटें वे अभाज्य संख्याएँ हैं। जो संख्याएँ अपने और एक के अलावा किसी और से कट जाएँ वे संख्याएँ क्या हैं? भाज्य संख्याएँ हैं। देखिए हमने यहाँ कैटेगरी थोड़ा सा लिखा है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो है, यह बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है? दो है। सबसे छोटी सम संख्या दो है, छोटी भी है और सम भी है। सबसे छोटी सम संख्या दो है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या भी दो है। एक से सौ तक अभाज्य संख्याओं की संख्या कितनी होती है? पच्चीस होती है। एक से सौ तक अगर हम लिखेंगे तो अभाज्य संख्याएं पच्चीस मिलेंगी। एक से सौ तक शून्यों की संख्या ग्यारह है। एक से सौ तक अगर गिनती हम लिखेंगे तो शून्य ग्यारह बार हमें मिलेंगे, लिखने होंगे। देखिए शून्य ग्यारह बार लिखने मिलेंगे। और एक से सौ तक अगर एक को लिखा जाएगा तो इक्कीस बार लिखना होगा। एक से सौ तक गिनती लिखें तो एक को इक्कीस बार लिखेंगे तब हमें सौ तक गिनती मिलेगी। अब देखिए अगला है, अगला है परिमेय संख्याएँ, जिन्हें इंग्लिश में रेशनल नंबर कहते हैं। क्या कहते हैं? रेशनल नंबर कहते हैं। वे संख्याएँ जो करड़ी से बाहर न आए को छोड़कर पी बाई क्यू भिन्न के रूप में लिख सकते हैं, परिमेय संख्याएँ कहलाती हैं। जैसे करड़ी में चार है तो इसका वर्गमूल निकालेंगे तो दो आ जाएगा, तो दो यह करड़ी से बाहर निकल गया, इसलिए यह परिमेय संख्या है। पाँच भी परिमेय संख्या है, दो दशमलव पाँच भी परिमेय संख्या है। दो दशमलव पाँच क्या है? परिमेय संख्या है। बाईस बटा सात ये पाई का मान होता है, यह भी परिमेय संख्या है। इस तरीके से परिमेय संख्या के बारे में जानकारी हो गई होगी कि जिन संख्याओं को भिन्न के रूप में लिखा जा सके उन्हें परिमेय संख्या कहते हैं। अब देखिए अगला है अपरिमेय संख्याएँ, जिन्हें जिन्हें इंग्लिश में रेशनल नंबर कहते हैं। वे संख्याएँ जो करड़ी से बाहर न आए को अपरिमेय संख्या कहते हैं। जैसे करड़ी में दो, करड़ी में दो क्या है? करड़ी में दो अपरिमेय संख्या है। करड़ी में पाँच अपरिमेय संख्या है। करड़ी में सात अपरिमेय संख्या है। पाई अगर लिखा है तो अपरिमेय संख्या है, लेकिन पाई का मान अगर लिख दिया गया तो अपरिमेय संख्या है। इस तरीके से परिमेय और अपरिमेय संख्याओं के बारे में आपको जानकारी हो गई है। अब देखिए बचा हुआ है नंबर सिस्टम में वास्तविक संख्याएँ, जिन्हें रियल नंबर बोलते हैं। सभी संख्याएँ वास्तविक संख्याएँ हैं, चाहे वे संख्याएँ धनात्मक हों या ऋणात्मक हों, सभी संख्याएँ वास्तविक संख्याएँ हैं। जिन संख्याओं को अक्षर पर पटल पर लिखा जा सकता है उन्हें वास्तविक संख्या कहते हैं। आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है। यह वास्तविक number system के बारे में बताया गया है और प्राकृतिक संख्याओं किन्हें कहते हैं, इनमें सम, विषम, पूर्ण, पूर्णांक, भाज्य अभाज्य, परिमेय, अपरिमेय संख्याओं की जानकारी दी गई है। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है। लाइक एवं सब्सक्राइब दान के रूप में देते रहिए। धन्यवाद।